तो फ्रेंड्स, अब अपना दूसरा पार्ट है आज का राइस का, जो मित्र नहीं देखे हैं पहला पार्ट, तो पहला पार्ट देख के आएँ। तो आज हम शुरू कर रहे हैं, अब यहाँ से आगे से क्या है, धान के एनआरआई पद्धति देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले वही छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को जो है लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स। ठीक है, आइए हम लोग शुरू करते हैं। जो होता है इसको शुरू करते हैं। एस आर आई सिस्टम क्या है, ऐसा क्वेश्चन बनता है। एस आर आई सिस्टम क्या होता है, सिस्टम ऑफ राइस आइडेंटिफिकेशन। धान में जो होता है S R I S R I system किया जाता है, पद्धति अपनाई जाती है, पूछता, ये भी पूछ लेता है। तो यह धान में उगाई उगाने की नई विधि है जो मेडागास्कर से विकसित की हुई है। ठीक है, इस विधि में बीज, पानी व समय की बचत होती है। इस विधि में क्या होता है, सीड हुआ, बीज हुआ, वाटर हुआ यानी कि पानी हुआ, टाइम और समय की यानी कि समय की बचत होती है। लेकिन श्रमिक श्रमिकों का आवश्यकता अधिक होती है, इसमें श्रमिक अधिक लगते हैं, यानी जब श्रमिक अधिक लगेंगे तो पैसा ज़्यादा कास्ट लगेगा। ठीक, तो यह कह सकते हैं कॉस्टली है। ठीक है, इसको देखना है इसमें आपको। ठीक है, और रसायनों का प्रयोग ना के बराबर किया जाता है जब तथा तथा कार्बनिक खादों का प्रयोग ज़्यादा किया जाता है, जिससे भूमि की संरचना का सुधार सुधार होता है। इस विधि में धान के खेतों में पानी नहीं भरकर खेतों के बार बार सिंचित कर जो है नमी रखा जाता है, नम रखा जाता है। इसमें पौधों की जो होता है पच्चीस गुणे पच्चीस सेंटीमीटर रोपाई की जाती है एवं एक हेक्टेयर हेतु इसकी जो होती है नर्सरी तैयार की जाती है। क्षेत्रफल पे देखेंगे, एक हेक्टेयर क्षेत्रफल पर सौ मीटर स्क्वायर एवं पाँच सौ मीटर स्क्वायर एवं पाँच किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज की आवश्यकता होती है एस आर आई पद्धति में। सिस्टम ऑफ राइस आइडेंटिफिकेशन में कितने सीड, कितने किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है, तो पाँच किलोग्राम की आवश्यकता होती है। अब आते हैं फर्टिलाइज़र को देखते हैं, फर्टिलाइज़र कितना आवश्यकता होता है इसको देखते हैं। फर्टिलाइज़र को तो एन पी के का रेशियो साठ बीस जो होता है, साठ सॉरी सौ साठ साठ होता है। ठीक है, धान में नाइट्रोजन की क्षमता देखेंगे तीस से चालीस परसेंट होती है, प्रतिशत होती है। सबसे उपयुक्त नाइट्रोजन उर्वरक कौन सा है, अमोनियम अमोनियम सल्फेट है। ठीक है, धान की फसल में नक्षत्र की मात्रा ज्ञात करने के लिए लीफ कलर चार्ट एलसीसी काम में लेते हैं। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, धान में सिलिकॉन देखते हैं, धान में सिलिकॉन देखते हैं इसको। धान की फसल के लिए सिलिकॉन एक लाभ लाभकारी तत्व है। इसके प्रयोग से धान में पौधे का आवरण मजबूत एवं सख्त रहता है, जिससे कीट एवं व्याधियों का प्रकोप कम होता है, यानी कीट पतंगों का प्रयोग जो होता है, प्रकोप जो होता है कम होता है। ठीक है, धान सिलिकॉन में चावल के उत्पादन में सिलिकॉन की आवश्यक पोषक तत्व माना जाता है। सिलिकॉन की कमी वाले पौधे पौधे नरम और ड्रॉपी हो जाते हैं, ठीक है, मुरझा जाते हैं। सिलिकॉन की आपूर्ति ज़्यादातर पैनिकल पेनिकल निकलते समय आवश्यकता होती है, क्योंकि इस चरण के दौरान रूट गतिविधि अपेक्षाकृत कम हो जाती है और जो होता है वाष्पोत्सर्जन की दर अधिक हो जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, ये था। अब इसके बाद अगला पॉइंट की ओर हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ से बढ़ते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट हम लोग यहाँ से देखते हैं। ठीक है, यह देखा गया कि सिलिका यह देखा गया कि सिलिकॉन एक मोटी क्यू, क्यूटिकल सिलिका परत प्रदान परत प्रदान करता है जो कीड़ों कीड़ों और कीटों कीटों के हमले के खिलाफ एक बाधा के रूप में कार्य करता है। ठीक है, अगला पॉइंट क्या है, basin slag at the rate एक दशमलव पाँच से दो दशमलव जीरो टन प्रति हेक्टेयर के अनुप्रयोग द्वारा सिलिकॉन की कमी को ठीक किया जा सकता है, क्योंकि बेसिन स्लैग कैल्शियम सिलिकेट का सबसे आम स्रोत है। जैविक उर्वरक देखेंगे, बायो फर्टिलाइजर जो उपयोग किया जाता है इसको हम लोग देखेंगे। ठीक है, बायो फर्टिलाइजर जीवाणु उर्वरक जैसे एजोला हुआ, नी, नील हरित शैवाल हुआ एवं एजोटोबैक्टर आदि जो है प्रयोग इसके प्रमुख बायो फर्टिलाइजर हैं। खेत में पानी की अधिक मात्रा होने पर एजोला व नील हरित शैवाल का वरदान सिद्ध हो रही है, मतलब बहुत ही बेनिफिशियल है। रोपाई के एक सप्ताह बाद दो से तीन टन एजोला प्रति हेक्टेयर की दर से खेत में खेत में मिला दें। ठीक है, नील हरित शैवाल प्रतिवर्ष धान में धान के खेत में बीस से बीस से तीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हेक्टेयर नाइट्रोजन स्तरीकृत करती है। सिंचाई इरिगेशन देखेंगे, जल मांग कितना होता है, जल मांग की क्षमता, इसमें जल मांग कितनी आवश्यकता होती है, नौ सौ से पच्चीस सौ एम एम होती है। धान के खेतों में पाँच सेंटीमीटर पानी हमेशा रहना चाहिए एवं पकाई पकाई से दो से तीन सप्ताह पूर्व इसे हटा देना चाहिए, यानी पानी नहीं रहना चाहिए कटाई से पूर्व। पटलिंग एवं पंकिल क्रिया क्या होती है, पटलिंग किसमें की जाती है तो आप बताएंगे धान में की जाती है। क्या चीज़ें हैं इसको आइए हम लोग देखते हैं। धान की बुआई से पूर्व खड़े पानी की आवश्यकता, हम खड़े पानी की अवस्था में मृदा को मृदा को पलट कर की आ, पड, पडलर की सहायता से जुताई करना पडलिंग कहलाता है। यह मृदा की संरचना का ह्रास करती है। उद्देश्य क्या है पडलिंग का? उद्देश्य क्या है इसको देखेंगे। उद्देश्य को आपको देखना है। पडलिंग आप अप रागम परत का निर्माण कर निर्माण कर जल के निक्षालन के नुकसान को रोकती है। फसल में खरपतवार नियंत्रण करता है तथा पोषक तत्वों की उपलब्धता को बढ़ाता है। क्या? पडलिंग। ठीक है, पडलिंग ले, अब पडलिंग या लेही भूमि में दो क्षेत्र विकसित होते हैं, दोनों क्षेत्र देखते हैं, इसको देखते हैं। ठीक है, अब ये देखते हैं खेत के ऊपरी क्षेत्र एक से दस एम एम या और जो होता है एक सेंटीमीटर, जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा होती है, जिसे ऑक्सीकृत क्षेत्र ऑक्सीडाइज जोन कहते हैं। जबकि इसके नीचे का क्षेत्र जहां O2 अनुपस्थित रहती है, इसे अपचयित क्षेत्र रिड्यूस जोन कहते हैं। तथा धान की फसल में नाइट्रोजन उर्वरक अमोनिकल रूप, रूप वाले प्रमुख प्रयुक्त करते हैं, जो इसी क्षेत्र में डाले जाते हैं। ठीक है, ये अमोनिकल रूप से होता है, इसको आप लोगों को ध्यान रखना है। यदि हमें भूमि में कई नाइट्रेट उर्वरक का उपयोग करना हो तो केवल ऑक्सीकृत क्षेत्र में डालने चाहिए। ठीक है, खरपतवार आया, वीड आया, वीड को हम लोगों को देखना है इसमें। अब खरपतवार आ गया बात, भाई धान में कौन सा जंगली धान हो गया, सावा धान हो गया, या दोनों धान, धान के प्रमुख खरपतवार हैं। सावा धान, जंगली धान, दोनों धान की ही तरह रहते हैं, ये बहुत ज़्यादा हानिकारक करते हैं। और ये ठीक है, धान की खड़ी फसल में क्रॉस हल चलाकर खरपतवार का, खरपतवार या अधिक पौधों का निकालने की क्रिया को क्या कहा जाता है? ब्यूसिंग कहा जाता कहते हैं। ठीक है, खड़ी फसल में क्रॉस मतलब जैसे कि आप रो में डाले हैं तो उसको आ, अलग विपरीत उसकी दिशा में जो है, मतलब अपोजिट डायरेक्शन कह सकते हो, या अपोजिट नहीं कह सकते हो, अपोजिट का मतलब होगा तो उसी डायरेक्शन हो जाएगा इधर उधर। ठीक है, आते हैं खरपतवार नाशी का प्रयोग देखते हैं। खरपतवार नाशी का जो प्रयोग किया जाता है क्या है, पहला क्या है, आ, प्रोपेनिल है, प्रोपेनिल है। धान में रोपाई बाद या अंकुरण बाद पोस्ट इमरजेंसी काम में लेते हैं। यह धान की फसल में सबसे ज़्यादा उपयोग, उपयोग में आने वाला खरपतवार नाशी है। ठीक है, प्रोपेनिल। आते हैं अगला बिंदु को देखते हैं, इसको देखते हैं हम लोग। या इसे धान की रोपाई के, के एक सप्ताह बाद या तीन से चार पत्ती अवस्था पर प्रयोग करते हैं प्रोपेनिल को। ठीक है, इसके बाद दूसरा है, इसको देखेंगे बेंथियोकार्ब देखेंगे। बेंथियोकार्ब दो किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। ठीक है, ब्यूटाक्लोर है, इसको देखेंगे। इन, एनिल फोस देखेंगे। ये सब जो है नाइट्रो नाइट्रोफेन हो गया, पायरो जोस पायरोजो पायरोजो सल्फ्यूरोन हो गया, साथ ही जिसे कहा जाता है कीट प्रबंधन। इंसेक्ट मैनेजमेंट कैसे करते हैं? धान का पीला तना छेदन, ट्राइकोराइजा इंसर्टुलस, इसको देख लीजिएगा। नियंत्रण इसका कैसे करते हैं, इसको भी आप लोग इस तरीके से देख लीजिएगा, ठीक है। नियंत्रण होगा, धान का गंधी बग होगा, लेप्टो लेप्टोडेरा अक्योटा, लेप्टोकोरिया अक्योटा, इसको देख लीजिएगा आप लोग इसी तरीके से। धान का हिस्सा कीट होता है एक, इसको देखना है। धान का भूरा फुदका होता है, इसको देखेंगे। नियंत्रण भी आप देखेंगे। धान का केम्स वार्म देखेंगे, ठीक है। ये सब इसमें धान के प्रमुख जो है, धान का थ्रिप्स हो गया, रोग देखें, डिजीज हो गया, धान का भूरा पत्ती धब्बा रोग हो गया, ब्राउन लीफ स्पॉट, धान का, इसको आप लोगों को देख लेना है, भूरा धब्बा। धान का ब्लास्ट रोग देखेंगे, ये भी इम्पोर्टेंट है, किसमें की जाता है, धान में होता है। धान की मुख्य बीमारी है तथा इसे पायरो पायरोकुलेरिया ओराइजा नामक कवक से फैलती है। धान का ब्लास्ट ये इम्पोर्टेंट है। जीवाणु पत्ती झुलसा देखेंगे, बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट को आप लोगों को इसे देखना है, जेंथोमोनास और आईजी जीवाणु द्वारा होता है। इसकी नर्सरी इसको आप लोग देख लीजिएगा इसी हिसाब से, इसमें विशेष वो नहीं है, बस देखना है जीवाणु पत्ती झुलसा रोग किससे संबंधित, बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट किससे संबंधित है, जेंथोमोनास और आईजी इसका जीवाणु है, जो है धान में लगता है। धान का टुंडो रोग, टुंडो डिजीज ऑफ राइस, ये भी इंपॉर्टेंट है। धान का वायरस जनित रोग है ये। पूछा पूछेगा टुंडो टुंडो रोग कैसा वा, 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 जो है वायरस है या बैक्टीरियल है, ठीक है, तो वायरस जनित रोग है, इसको ध्यान देखना है। धान का अफरा रोग किससे किससे संबंधित है, इसको देखना है। धान का खैरा रोग आता है, जिंक की कमी से होता है, तो आप लोग जानते हैं खैरा रोग, ठीक है। धान में ब्राउन ब्राउनिंग रोग किससे होता है, ये भी देखते हैं, विषाक्तता धान की ब्राउनिंग व्याधि के रूप में जानी जाती है, लोहे की, ठीक है। हाइब्रिड चावल को आप लोगों को इसी हिसाब से देख लेना है, अपने हिसाब से पढ़ लेना है। अब हमें देखना है चावल का प्रसंस्करण, प्रोसेसिंग ऑफ राइस। एक मिलिंग होता है, मिलिंग को आप लोग इसी हिसाब से <coughs> देख लेना है, इसमें कुछ विशेष नहीं है। अब आते हैं जो महत्वपूर्ण बिंदु है, इसे हमें देखना है, महत्वपूर्ण बिंदुओं को पढ़ना है, ये ज़्यादा नहीं है, इतने बचे हुए हैं, इतना हमको देखना है। इसके बाद हम लोग गेहूं को पढ़ेंगे, ठीक है। अब आते हैं जो महत्वपूर्ण बिंदु है, इसको देखते हैं। अस के बुवाई, देखिए अस का प्रमुख महत्वपूर्ण बिंदु, अस ऋतु में धान की बुआई का समय कब से कब होता है? तो आप बताएँगे कब से कब होता है? तो आप बताएँगे अप्रैल से मई तक होता है। बो अस हो गया बोरो धान बोरो धान के बुआई का समय नवंबर दिसंबर। चावल पुष्करम किस रूप में मतलब किस नहीं किस रूप में जाना जाता है? पेनिकल में जाना जाता है, ठीक है। चावल एक प्रकार का पौधा है, लघु लघु दिवस का पौधा है, सी सी थ्री का पौधा है। चावल का कार्ड कार्डिनल तापमान होता है तीस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और चावल का हलिंग परसेंटेज कितना होता है? पैंसठ परसेंट होता है, अभी हमने पहले ही बता दिया है। चावल में चावल के फल फल को किस नाम से जाना जाता है? केरियोसिस के नाम से जाना जाता है। चावल में व्यापक रूप से कौन से नाइट्रोयुक्त उर्वरक का उपयोग किया जाता है? अमोनियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। इंपॉर्टेंट है। चावल उगाने के लिए आवश्यक मृदा का इष्टतम पीएच कितना होता है? तो चार से छः होता है। क्लियर हुआ? आते हैं हम लोग, देखते हैं अगला पॉइंट देखते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है, मैट प्रकार की नर्सरी किससे संबंधित है? पूछेगा मैट प्रकार, मैट जो है नर्सरी किस फसल से संबंधित है, तो आप किससे बताएँगे? धान से संबंधित है। बासमती चावल का परीक्षण वजन कितना होता है? इक्कीस होता है। नॉर्मल राइस का कितना होता है? आप कमेंट करके बताएँगे। दुनिया में चावल का अधिकतम निर्यातक देश कौन सा है? थाईलैंड है। धान के लिए सिंचाई की सबसे महत्वपूर्ण अवस्था कौन सी है? बूटिंग स्टेज है, ठीक है। धान के लिए बायो फर्टिलाइजर काम में लाते हैं, एजोला लाते हैं। डेपोज विधि में पौधे की रोपाई हो तैयार हो जाता है, ग्यारह से पंद्रह, ग्यारह से चौदह दिन में तैयार हो जाता है। चावल में सबसे प्रमुख खरपतवार प्रजाति होती है तो कौन सी होती है? इकाइनो, इकाइनोकोला स्पीसीज होती है। चावल में सफ़ेद आँख रोग का कारण होता है या फी के कारण होता है। चावल में, चावल के खेत से निकलने वाली गैस मीथेन होता है, आप लोग जानते हैं इसको। आगे बिंदु को पढ़ते हैं। चावल में अकीओची रोग, अकोची रोग का कारण है एच टू एस विषाक्तता। धान की फसल में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन की हानि किससे होती है? तो नाइट्रिफिकेशन द्वारा होती है। पेरा एवं उतेरा फसल प्रणाली का संबंध किससे है? तो आप बताएँगे चावल से है। भावल, चावल की राय, राइबोलिंग किस विटामिन का संरक्षण करती है? तो विटामिन बी ट्वेल्व की संरक्षण करती है, ठीक है। धान की डेपोक विधि की बीज दर कितनी होती है? एक दशमलव एक दशमलव पाँच से तीन, तीन किलोग्राम प्रति मीटर।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। धान की एक हेक्टेयर क्षेत्र हेतु डिपोज विधि के में पौधे तैयारी के लिए आवश्यक हैं बीस पच्चीस से तीस। ठीक है, भारत भारत का चमत्कारी चावल किसे कहा जाता है? मैं किसे कहा जाता है? तो जया को कहा जाता है। जया आप जानते हैं टी एम एन और I R eight cross Jaya. ठीक है, अब आगे बिंदु को आते हैं हम लोग, देखते हैं चावल में बौनेपन के लिए जिम्मेदार जीन कौन सी है? कौन सी है? डी जी यू जून। चावल की बुआई के लिए पौधे के पौधे से पौधे की दूरी रखते हैं बीस गुणे दस सेंटीमीटर। धान में खैरा बीमारी का जिंक की कमी तो जानते हैं, इंटरनेशनल क्वेश्चन है ये। धान फसलों में रिक्लेमस बीमारी का कारण है कॉपर की कमी से होता है। आ, कौन से चावल में दाने के को अतिरिक्त लंबा कहा जाता है? सात एम एम से अधिक लंबा। अब फ्रेंड्स हम लोग अगली क्लास में गेहूं के बारे में पढ़ेंगे, जिसका बोटेनिकल नेम है ट्रिटिकम एस्टिमम। इसको कवर करेंगे। अब आपको धान गेहूं के धान को कैसे याद रखना है, वीडियो को एक से दो बार रख दो बार देखना है, तीन बार देखना है। आप देखेंगे निरंतर तो आप लोगों का तैयार हो जाएगा, सुनेंगे। ठीक है, तो आगे वाले टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे जो है गेहूं के बारे में। आज की क्लास यहीं तक, मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, अपने माता पिता का ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।